चालबाज चीन की नजर Taiwan पर है। नजर नहीं, बुरी नजर कहिए। चीन हर वो कोशिश कर रहा है जिससे Taiwan डर जाए। नैन्सी पेलोसी के Taiwan पहुंचने के बाद ड्रैगन बौखलाया हुआ है। चीन की सेना ने सोमवार को दावा किया है कि Taiwan की सीमा पर युद्धाभ्यास जारी रहेगा। यह anti submarine attack, air to ship जैसे हमलों की प्रैक्टिस हो रही है। आपको बता दें कि 4 अगस्त से 7 अगस्त तक चीन ने Taiwan के पास 6 जगहों पर युद्धाभ्यास किया। इस दौरान मिसाइलें भी दागी गई। 7 अगस्त को यह अभ्यास रोक दिया गया, लेकिन अब सेना का बयान आया है कि वो प्रैक्टिस जारी रखेंगे। सोचिए कि चीन को अपनी वॉर प्रैक्टिस के लिए Taiwan की सीमा ही क्यों मिली। मकसद साफ है कि चीन Taiwan में दहशत बनाए रखना चाहता है। चीन दावा ठोक रहा है कि america ने नैन्सी पेलोसी को भेजकर हमें छेड़ने की कोशिश की है और अब america को गंभीर परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहना होगा। वहीं Taiwan का कहना है कि नैन्सी पेलोसी के आने से बौखलाए चीन ने अपने लड़ाकू विमानों से Taiwan स्ट्रेट के मीडियन लाइन को पार किया। 66 युद्ध विमानों और 14 युद्धपोत को Taiwan के आसपास तैनात किया गया था। Taiwan ने भी इसके विरोध में अपने लड़ाकू विमान उतारे थे और चीन को चेतावनी देते हुए अपने डिफेंस सिस्टम को एक्टिवेट किया था। वहीं चीन ने अपने मुखपत्र ग्लोबल टाइम्स के जरिए america और Taiwan को कड़ी चेतावनी दी है। चीन ने लिखा है कि हमारे और america के बीच के रिश्ते वन China पॉलिसी पर आधारित हैं और जब ये आधार टूट जाएगा तो पृथ्वी कांप जाएगी और पहाड़ हिलने लगेंगे। चीन ने आगे लिखा कि america खुद को दुनिया की पुलिस समझता है, लेकिन सभी देश ये जानते हैं कि america पहले हालात बिगाड़ता है और फिर पीड़ित देश पर ही सारे आरोप मढ़ देता है। तो चीन america को धमकी और Taiwan की घेराबंदी में जुटा है। ऐसे में क्या हम रूस और यूक्रेन के बीच बैक टू बैक चीन और Taiwan युद्ध का गवाह बनने जा रहे हैं? ऐसे में सवाल है कि क्या दुनिया रूस और यूक्रेन युद्ध के बाद बैक टू बैक चीन और Taiwan युद्ध का गवाह बनने जा रही है?